नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, बिहार के किसान भाइयों के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है, यानी कि Bihar Rajya Fasal Sahayata Yojana सेशन 24-25 के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुका है। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल पर देख लिए होंगे, यानी कि अगर आप भी किसी प्रकार से खेती की है, जैसे धान का खेती हो गया, मक्का का खेती हो गया या आलू का खेती हो गया, या किसी प्रकार के सब्जी बोए हैं जैसे गोभी बोए हैं, तो दोस्तों इसमें अगर आपका क्षति होता है, यानी कि किसी प्रकार से नुकसान हो जाता है आपका फसल, तो उसके लिए सरकार के तरफ से अनुदान के रूप में कुछ पैसे दिया जाता है, जो कि बीस हज़ार रुपया तक आपको लाभ मिल सकता है। तो इसको लेकर ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुका है। इसी के बारे में हम इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरीके से आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर आप आवेदन नहीं करते हैं तो अगर आपका फसल नुकसान हो जाता है तो उस परिस्थिति में आपको गवर्नमेंट की तरफ से एक भी रुपया नहीं दिए जाएंगे। तो जल्द जल्द आप आवेदन कर लीजिएगा। अगर नहीं होता है तो अच्छी बात है, आपका फसल अच्छी तरह से हो जाएगा, उससे भी आप कमाई कर सकते हैं। अगर किसी कारणवश होना हो, अगर हो जाता है तो सरकार की तरफ से कुछ अनुदान आपको दे दिए जाते हैं। तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। अगर थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, ताकि सभी को इसके बारे में मालूम चल सके, ताकि वो लोग भी आवेदन कर पाएंगे। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। फाइनली दोस्तों, फसल सहायता योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वाले वेबसाइट पे आना होगा, जिसका लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब जैसे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे की ओर, एक सरकारी योजना के कॉलम दिखलाई देगा। इसी में आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा चौथे नंबर में Bihar Rajya Fasal Sahayata Yojana 2024 खरीफ फसल। तो ये आर्टिकल नीचे ऊपर हो सकता है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। हालांकि जो डिस्क्रिप्शन हमने लिंक दिया है, इसी वाले आर्टिकल का डायरेक्ट लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिसे उस पर क्लिक करेंगे इस वाले आर्टिकल पर चलेंगे। अब यहाँ पे आएंगे तो पूरी जानकारी बताया गया कि नीचे के स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे पूरी जानकारी बताया गया हिंदी भाषा में। जैसे कि हम आपको बता दें, अगर आपका 20% अगर आपका फसल क्षतिग्रस्त होता है, यानी नुकसान होता है, तो पचहत्तर सौ रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, यानी कि दो हेक्टेयर मैक्सिमम दिए जाएंगे, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपया तक दिए जाएंगे। वहीं पर अगर आप 20% अधिक आपका फसल नुकसान होता है तो दस हज़ार पर हेक्टेयर के हिसाब से आपको दिए जाएंगे, मैक्सिमम आपको दो हेक्टेयर यानी कि बीस हज़ार रुपया तक दिए जाएंगे। तो ये कोई जानकारी था। और इसका लास्ट डेट की बात करते हैं, ऑनलाइन आवेदन का इकतीस अक्टूबर 2024 तक रखा गया है। तो जल्द जल्द आप आवेदन कर लीजिएगा, लास्ट डेट का इंतजार आप ना करिएगा। अब यहाँ पर आएगा तो पूरा जानकारी इसमें बताएगा ही बताएगा, लेकिन सबसे पहले समझ लीजिएगा कि कौन से जिले में कौन से फसल नुकसान होने पे आपको ये पैसा दिया जाएगा। तो इसको लेकर एक पेपर कटिंग जारी किया गया, जो कि आप यहाँ से देख पा रहे होंगे, जिसमें बोला गया कि फसल क्षति होने पर मुआवजे के लिए जिले में फसल का चिन्हित कर लिया गया, यानी कि कौन से जिले में कौन फसल नुकसान होता है तो उस परिस्थिति में आपको पैसा दिए जाएंगे, जिसके बारे में यहाँ पर जानकारी बताया गया। तो सबसे पहले आपको ये समझ लीजिएगा। इसमें बोला गया कि Bihar Rajya Fasal Sahayata Yojana के लिए फसलों को अधिसूचित करते हुए चिन्हित कर दिया गया है कि किस जिले में किस फसल की क्षति होने पर फसल सहायता मिलेगी, यानी कौन से जिले में कौन सा फसल नुकसान होता है तो उस परिस्थिति में आपको अगर उस जिले से आते हैं तो आपको पैसे दिए जाएंगे। इसे नोटिफाइड कर लिया गया है और नोटिफाइड जिले में फसलों की 20 प्रतिशत फसल अगर नुकसान होता है तो पचहत्तर सौ रुपया प्रति हेक्टेयर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से दिया जाएंगे, यानी कि मैक्सिमम आपको पंद्रह हज़ार रुपये दिए दिए जाएंगे अगर आपका बीस प्रतिशत फसल नुकसान होता है तो। वहीं पर बात करते हैं बीस प्रतिशत से अधिक अगर आपका फसल नुकसान होता है तो दस हज़ार रुपया यानी कि प्रति हेक्टेयर के हिसाब से मैक्सिमम दो हेक्टेयर यानी कि मैक्सिमम आपको बीस हज़ार रुपया मिलेगी। कृषि पोर्टल पर पंजीकृत किसानों को इकतीस अक्टूबर तक इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब समझ लीजिएगा कौन कौन फसल के लिए कौन कौन जिले में आपको पैसे दिए जाएंगे। वहीं बात करते हैं धान और मकई की अगर आप खेती की है तो ये सभी यानी कि पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों के लिए नोटिफाइड किया गया, यानी कि सभी जिलों के लिए प्रावधान रखा गया है। अगर आप धान और मक्का के लिए किसी भी जिले से आते हैं, अगर आप खेती किए हैं, अगर आपका धान और मक्का का, का मतलब नुकसान होता है खेती तो आपको पैसे दिए जाएंगे। लेकिन वहीं जो बात किया गया अगर आप सोयाबीन का खेती किए हैं, जैसे बेगूसराय जिले से आते हैं, समस्तीपुर जिले से आते हैं, खगड़िया और खगड़िया जिले से आते हैं, यानी कि तीन जिले से आते हैं, अगर आप सोयाबीन की खेती किए हैं तो आपको राशि मिलेगा, यानी कि मुआवजा मिलेगा। वहीं पर अगहनी आलू का अगर खेती की है तो पूर्णिया जिला से आते हैं, पश्चिम चंपारण, पूर्वी पूर्वी चंपारण से आते हैं, बांका जिला से आते हैं, कटिहार, गया, भागलपुर, सुपौल, भोजपुर, पश्चिम चंपारण, मधुबनी, पटना और सीवान के लिए नोटिफाइड किया गया है। किसके लिए? तो ये सोयाबीन के लिए बोला गया है। ठीक, अब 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 समझ लेते हैं कि नोटिफाइड किया गया। वहीं पर अगहनी बैगन के लिए अगर आप खेती किए हैं, समस्तीपुर जिला से आते हैं, वैशाली, गया, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, सुपौल, बेगूसराय एवं पटना, बांका जिले में के लिए किया गया है। ये किसके लिए? तो ये बोला गया है बैगन के लिए, यानी अगहनी जो बैगन होता है, इतने जिले से आते हैं तो आप इसमें आवेदन करेंगे तो अगर आपका बैगन का नुकसान होता है तो आपको पैसे दिए जाएंगे। अब बोला गया कि इसमें देखें तो बोला गया अगर आप टमाटर की खेती की है, अगर आप समस्तीपुर, वैशाली, गया, भोजपुर, पटना में अगहनी टमाटर की खेती की है तो आपको इसका सहायता राशि मिल जाएगी। अगर गोभी की खेती की है, अगहनी गोभी जो होता है उसका खेती की अगर आप समस्तीपुर, वैशाली, कटिहार, सुपौल, मधुबनी, पूर्वी चंपारण या पश्चिम चंपारण से आते हैं, मधेपुरा, बांकापुर, किशनगंज, पूर्णिया, बेगूसराय जिले से आते हैं तो आपका इसका लाभ मिल सकता है। तो ये जानकारी दिया गया है कि कौन कौन जिले में कौन से खेती नुकसान होता है तो उसका लाभ दिया जाएगा, जिसके बारे में हम आपको बता दिए। अब ऑनलाइन आवेदन करने के लिए इसी वाले वेबसाइट पर आएंगे, नीचे के स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे महत्वपूर्ण लिंक का ऑप्शन दिया गया और यहीं पे देखेंगे तो ऑनलाइन अप्लाई का डायरेक्ट लिंक दिया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जिसे उस पर क्लिक करेंगे Bihar Rajya Fasal Sahayata Yojana के ऑफिशियली जो वेबसाइट है इस पर चलेंगे और यहाँ पे अपना किसान पंजीकरण संख्या डालना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे किसान पंजीकरण संख्या डालना पड़ेगा। अगर आपका किसान पंजीकरण संख्या नहीं है तो आपको बनाना पड़ेगा किसान पंजीकरण संख्या। तो बनाने के लिए यहाँ पर दिखाई देगा कृषि विभाग के किसान निबंधन के लिए यहाँ पे क्लिक करें। अब जिस उस पर क्लिक करेंगे तो इस वाले वेबसाइट पर चलेंगे जो कि नया वेबसाइट है agriculture department agriculture dot Bihar dot G O V dot in के नया वेबसाइट बनाया गया और यहाँ पे ऑनलाइन सेवाई का ऑप्शन देखेंगे, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा किसान पंजीकरण, जिस पे आपको क्लिक कर देना, ओके का ऑप्शन में क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से अभी वेबसाइट थोड़ा काम नहीं करा, लेकिन पहले काम करता था। तो अगर आप, आपका किसान पंजीकरण संख्या है तो वो वाला संख्या आपको इसमें डाल देना है। इसमें डालकर सर्च के ऑप्शन में आपको क्लिक, दोस्तों यहाँ पे किसान पंजीकरण संख्या डालकर सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से ऑप्शन हो जाएगा जहाँ पे आपको अपना जिला सेलेक्ट रहेगा, आपका प्रखंड सेलेक्ट रहेगा, आपका पंचायत सेलेक्ट रहेगा, वार्ड आपको सेलेक्ट करना है, आपका पंचायत सेलेक्ट रहेगा और यहाँ पे आपको वार्ड चयन करना पड़ेगा, कौन से वार्ड से आप आते हैं तो आप अपना वार्ड चयन कर लीजिएगा। अब नीचे की स्क्रॉल डाउन करेंगे तो बाकी की जानकारी फिल रहेगा ऑटोमेटिक। और यहाँ पे देखेंगे तो जमीन संबंधित जानकारी आपको देना पड़ेगा। तो जमीन से जुड़ी जानकारी आपको क्या करना है, यहाँ पे गैर रहता है या रहता है या गैर रहता है, दोनों है, तो इसमें चयन कर लीजिएगा कौन सा मतलब आप कृषक है, इस पर चयन कर कर भूमि का प्रकार आपको चयन कर लेना है, खेत का जो भी आपको जमाबंदी जो संख्या डालना है, कंप्यूटर की जो जमाबंदी संख्या होता है वो आपको इसमें डाल देना है, जो भी आपको कंप्यूटर जमाबंदी संख्या होता है जो कि आपके डिस्प्ले पर दिख रहा है, उस पर डालकर जमीन जोड़े का ऑप्शन आपको क्लिक कर देना है। तो जमाबंदी संख्या अगर आपको पता नहीं तो इस पर आपको क्लिक कर देना। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे इस वाले वेबसाइट पर चलेंगे, जहां से आपको अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जिला जो हो गया अब अपना अच्छी तरह से आप अपना जिला सेलेक्ट कर लीजिएगा। आंचल आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है। उस बाद प्रोसीड का ऑप्शन में क्लिक करेगा, मौजा आपको सेलेक्ट करना है, कौन से मौजे से आप आते हैं, आप अपना मौजा इसमें अच्छी तरह से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद खाता संख्या इसमें डालकर इसमें अपना जो भी आपका खाता संख्या जो होगा उसको डालकर ये जो सिक्योरिटी कोड जो दिख रहा है इसमें आपको डाल दीजिएगा। उसके बाद सर्च के ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। जैसे सर्च के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपका डिटेल्स आ जाएगा, रहता का नाम, खाता संख्या, वर्तमान संख्या, पृष्ठ संख्या और जमाबंदी संख्या। और यहीं पे देखेंगे तो कंप्यूटर जमाबंदी संख्या दिखलाई देगा, इस पर आपको कॉपी कर लेना, अच्छी तरह से इस पर कॉपी कर लीजिएगा। और यही जो कॉपी किए हैं उसको यहाँ पे आपको डालकर पेस्ट कर देना, उसके बाद जमीन जोड़े के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे अपना जमाबंदी संख्या डालेंगे इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका भूमि का प्रकार, खाता संख्या आपको देखने को मिल जाएगा, खेसरा संख्या मिल जाएगा। तो उसका आने के जो अलग अलग प्रकार से जमीन का डिटेल्स मिल जाएगा। तो जिस भी जमीन में मतलब आप खेती की हैं, जो कि आपके जमीन से रिगार्डिंग अलग अलग प्रकार से देखने को मिल जाएगा, तो उस जमीन में आप धान कितना का बोए हैं, मक्का कितना बोए हैं, इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जितना का मतलब आप खेती की हैं जितने खेतों में आप यहाँ से डिटेल्स दे दीजिएगा। अगर आप दो खेतों में किए हैं, मान लीजिए दो खेतों में, तो इस पर कट आउट कर इसे हटा भी दीजिएगा। अगर नहीं तो चारों में किए हैं तो चारों में क्लिक करके अपना भर कर इस पर टिक आउट कर दीजिएगा। ये जो कैप्चा देख रहे हैं इसमें डालकर सुरक्षित के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे सुरक्षित के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, सुरक्षित के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, इस तरीके से फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको प्रिंट आउट कराकर अच्छी तरह से अपने पास रख देना है। अब देखते हैं जैसे मतलब आपका जिले में फसल नुकसान अगर होता है तो उसका वेरिफिकेशन प्रक्रिया होता है, जो भी ब्लॉक से जो भी पदाधिकारी आते हैं उसको पता लगाते हैं कि कौन से प्रखंड में कितना नुकसान हुआ है, उस तरीके से वो डाटा अपडेट करते हैं और उस एरिया में अगर आपके खेत आता है तो आपके अकाउंट में मतलब पैसा भेजने के काम करते हैं। विभागीय काम होता है, इसके बाद से आपको कुछ भी करना की जरूरत नहीं होता है। तो इस तरीके से आप आवेदन कर पाएंगे। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बतलाइएगा। अच्छा लगा तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि सभी को जानकारी मिल सके।